जय माता दी प्रिय मित्रों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ गणेश चतुर्थी व्रत के बारे में। गणेश चतुर्थी व्रत कब रहेगा और हमें अपने कष्टों का दूर करने के लिए विघ्नहर्ता मतलब गणेश भगवान के लिए कौन सा उपाय करना चाहिए, जिस उपाय को करने से आपके ऊपर कोई भी कष्ट चल रहा है, कोई भी आपके जीवन में परेशानी आ रही है या आपके बनकर काम खराब हो रहे हैं, तो आपके काम सारे बनने शुरू हो जाएंगे। आज मैं आपको यही उपाय वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ गणेश चतुर्थी व्रत के बारे में। गणेश चतुर्थी व्रत इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस दिन बुधवार के दिन रहेगा। गणेश भगवान को हम विघ्नहर्ता भी कहते हैं। गणपति बाबा की अगर हम आराधना करते हैं, पूजा करते हैं, उनका व्रत रखते हैं, तो हमारे बने बनकर जो काम खराब हो जाते हैं, हमारे काम बनने शुरू हो जाते हैं। इस दिन जब हम कोई भी उपाय करते हैं, उपाय करने से हमारे सर्व कष्ट निवारण के लिए हमारे जीवन में जितनी भी परेशानियां चल रही हैं वो परेशानियां बहुत जल्दी ठीक हो जाती हैं। आज मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ बहुत सिंपल से उपाय होंगे। अगर आप पूरी श्रद्धा भावना से भगवान पर, गणपति बब्बा पर विश्वास करके करेंगे ये उपाय, तो आपको इसका रिजल्ट बहुत जल्दी मिलेगा। जब हमारे जीवन में बार बार कोई संकट आ रहा है, जब आपके हर काम बनकर खराब हो रहे हैं, आपको सफलता नहीं मिल रही, तो आठ गणेश चालीसा लेकर साथ में कम से कम पांच लड्डू पीले बूंदी वाले या आधा किलो लड्डू लेकर आपने गणेश मंदिर में जाकर वहां हाथ जोड़कर आपने गणपति बाबा मतलब गणेश भगवान का नाम लेकर ग्यारह बार और आपने एक बार गणेश चालीसा पढ़कर अपने ऊपर जो भी परेशानी आपको चल रही है उस परेशानियों को सोचते हुए, अपनी मनोकामना को सोचते हुए वो आठ चालीसे और लड्डू जो है वो आपने गणेश मंदिर में रख कर आने हैं। ऐसा करने से आपके ऊपर कोई भी संकट नहीं आएगा। अगर आपके ऊपर कोई परेशानी चल रही है तो वो परेशानी आपकी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। अपने परिवार के सुख के लिए, कारोबार में सुख के लिए, अपने वंश वृद्धि के लिए गणेश मंदिर में जाकर अगर हम दुर्बा चढ़ाकर आ रहे हैं, दुर्बा गणेश भगवान की प्रतिमा के आगे उनके चरणों में हम अगर रख कर आ रहे हैं तो आपके जीवन में कभी भी कोई संकट नहीं आएगा। आपके वंश वृद्धि मतलब आपके परिवार के अंदर हमेशा सुख बना रहेगा। अब तीसरा उपाय जो होता है वो बहुत सरल उपाय है। आपने गणेश मंदिर में जाकर एक लड्डू से लेकर आप जितनी मर्जी अपनी इच्छा के अनुसार लड्डू लेकर गणेश मंदिर में जाकर प्रसाद बांट कर आइए गणेश चतुर्थी वाले दिन, तो आपके जीवन में छोटे छोटे कार्यों में जो रुकावटें आ रही हैं, परेशानी आ रही है, वो आपकी परेशानी बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय माता दी।